हेलो स्टूडेंट, कैसे हो? हम चैप्टर नंबर टेन सर्कल कर रहे थे। आज हम लास्ट क्वेश्चन है जो हमारे एक्सरसाइज में आज कंप्लीट कर देंगे। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या करा है? ए बी सी और A D C are two right right triangle, ठीक है। A D C, A B C ये वाली ट्रेंगल और कौन सी ए डी सी, ये दोनों क्या है? राइट एंगल ट्रेंगल हैं विद कॉमन हाइपोटेनियस ए सी। ये क्या है? हाइपोटेनियस। इसका अर्थ क्या हुआ? ये कौन और ये कौन क्या है? 90, क्योंकि कोई भी ट्रेंगल है हमारे पास राइट एंगल ट्रेंगल होती है। राइट एंगल ट्रेंगल में जो 90 डिग्री के कोण होता है उसके सामने क्या होता है? हाइपोटेनियस होता है। तो यहाँ पे हमारे पास हमें पता है डी क्या होगा 90 का, तभी ए सी क्या होगा? हाइपोटेनियस। और ए बी सी में बी अगर 90 डिग्री का है तो ए सी क्या होगा? हाइपोटेनियस, ठीक है। तो प्रूव करना है सी ए डी, सी ए डी ये वाला एंगल सी ए डी और C B D, C B D ये वाला एंगल, ठीक है। यहां तक का ये एंगल हमें क्या करना है? इक्वल प्रूव करना है। सो यहां से क्या हो जाएगा, एंगल कौन सा हो जाएगा हमारे पास? A B C is equal to, यहां से कौन सा हो जाएगा? Angle A D C is equal to 90 degree, ठीक है। क्यों हो जाएगा? क्योंकि दोनों क्या है? राइट एंगल ट्रायंगल गिवन है। ये अगर दोनों हैं तो हमें पता है both triangle are, both triangle are in same semi circle. तो हम क्या कह सकते हैं? Both triangle, both triangle are in same semi circle, ठीक है। तो दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे? ये सेम सेमी सर्कल में काउंट हो जाएंगे। सो पॉइंट जो ए बी सी डी है हमारे, point A comma B comma C comma D क्या हो जाएंगे? साइक्लिक हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? Is a cycle, ठीक है, साइक्लिक, ठीक है। तो साइक्लिक हो गए तो क्या हो जाएगा हमारे पास? डीसी क्या बन जाएगा? एक कोड बन जाएगा, ठीक है। डीसी क्या बन जाएगा? कौन साइक्लिक, सॉरी कौन साइक्लिक बन जाएगा ये। तो डीसी क्या हो जाएगा? एक कोड हो जाएगा। डीसी is a code, तो कोड हो जाएगा। तो ये एंगल क्या हो जाएंगे हमारे पास? इक्वल हो जाएंगे। कौन सा angle? C A D is equal to angle C B D, ठीक है। इसको कोड के कारण ये दोनों एंगल क्या हो जाएंगे? इन ट्रायंगल में सेम हो जाएंगे, ठीक है।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा और लास्ट क्वेश्चन क्या है, prove that a cyclic parallelogram is rectangle. ये क्या गिवन है, साइक्लिक। एक तो क्या गिवन है, साइक्लिक। तो साइक्लिक है तो हमें पता है अपोजिट एंगल क्या होते हैं, उनका सम 180 डिग्री होता है। तो यानी कि एंगल इनका मैं एक क्या है हमारे पास, यानी कि A plus C is equal to 180 degree, ठीक है। ये हो गया हमारे पास। क्यों है, क्योंकि क्या है, A B C D is a cyclic, ठीक है। ये क्या है, साइक्लिक है। तो साइक्लिक हो गया तो क्या हो जाएगा हमारे पास 180 डिग्री होगा इन दोनों का सम, इन दोनों का सम भी 180 डिग्री होता है। बट एक और गिवन है, ये बात क्या है, साइक्लिक पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम है तो हमें पता है क्या होता है, पैरेललोग्राम की opposite angle are equal, so angle A is equal to angle C, ठीक है। क्यों हो गए इक्वेशन नंबर सेकंड, क्योंकि क्या है, A B C D is a parallelogram, ठीक है। ये क्या है, पैरेललोग्राम है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो ए की जगह या सी की जगह पुट कर सकते हैं इन फर्स्ट, ठीक है। तो हमने क्या रख दिया, ए की जगह सी रख सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, angle C plus angle C is equal to 180। क्यों, by equation first and second, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड के द्वारा हमने क्या कर दिया, इनको रख दिया। तो ये क्या हो जाएगा, two A C is equal to 180 degree, two से कैंसिल आउट करेंगे कितना आ जाएगा, 90। तो सी अगर 90 है तो सेकंड के द्वारा क्या हो जाएगा, angle A is equal to angle C is equal to 90 degree, ठीक है। सिमिलरली हम क्या कर सकते हैं, सिमिलरली अगर यही कंडीशन इन दोनों पे लगाएँगे, क्या एक तो कौन सी साइक्लिक वाली और एक क्या पैरेललोग्राम वाली, तो हमें क्या मिलेगा, angle B is equal to angle D is equal to 90 degree. तो हमें पता है चारों कोण क्या होंगे, 90 डिग्री के होंगे। तो चारों कोण 90 डिग्री में किसमें होंगे, रेक्टेंगल में जरूर होंगे। तो ए, क्योंकि पैरेललोग्राम तो गिवन था, A B C D is a rectangle, ठीक है। तो यही हमें शो करना था। तो ये हमारा क्या हुआ, आज चैप्टर कंप्लीट हुआ। इस चैप्टर में अगर किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएँ। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएँ।